कंगना के साथ बदसलूकी चंडीगढ़ में सीआईएसएफ जवान की बदतमीजी सरेआम कर दिया गुनाह। जीत से गदगद कंगना रनौत नतीजों के दूसरे दिन ही पहुँची चंडीगढ़, जहाँ हवाई अड्डे पर जो हुआ वो नहीं होना चाहिए। खुद सांसद नहीं है सुरक्षित, पंजाब में कैसे होगी आम महिलाओं की सुरक्षा? कांग्रेस समर्थकों ने कंगना के साथ हुई बदसलूकी का लिया मजा तो बुद्धिजीवी समाज ने महिला के साथ ऐसा होने पर जताई चिंता।
कंगना के एक बयान से गुस्साई सीआईएसएफ की महिला जवान ने आपा खो दिया और सरेआम एक अभिनेत्री और सांसद को तमाचा जड़ दिया, जिसके बाद सोशल मीडिया पर दो पक्षों में बात शुरू हुई और कांग्रेस समर्थकों ने जमकर कंगना के साथ हुई घटना को वाजिब बातें बताते हुए मौज काटी। कई वरिष्ठ और जानकार कहलाने वाले लोगों ने भी कंगना की जगह सीआईएसएफ जवान को सपोर्ट किया। सीआईएसएफ जवान के भाई ने भी कहा, कंगना के साथ जो हुआ वो सही हुआ। अब बताते हैं आखिर सीआईएसएफ जवान ने अपनी वर्दी की गरिमा भी क्यों नहीं रखी। ऐसा क्या किया कंगना ने जिसकी वजह से सरेआम उन्हें बदसलूकी सहनी पड़ी। असल में उनके एक बयान से सीआईएसएफ जवान भड़की हुई थी। ऐसे में चार साल बाद जैसे कंगना रनौत उनके सामने आई, उसने आपा खो दिया। दरअसल किसान आंदोलन के दौरान कंगना रनौत ने एक बयान दिया था। उन्होंने कहा था, महिलाएँ किसान आंदोलन में सौ सौ रुपये लेकर धरना देने आ गई हैं। कंगना ने किसान आंदोलन में शामिल किसानों को खालिस्तानी बताया। इसी किसान आंदोलन में चंडीगढ़ की सीआईएसएफ जवान कुलविंदर कौर की मां भी आई थी। फिर क्या था, कुलविंदर ने कंगना की बातों को पर्सनल तौर पर लेकर दिल से लगाकर रखा था और 6 जून को जैसे ही उसे मौका मिला, उसने सरेआम कंगना के साथ बदतमीजी की। इस घटना की निंदा करने के बजाय एक कारोबारी शख्स ने सीआईएसएफ जवान को उसके करतूत पर एक लाख इनाम देने का वादा किया है। केआरके यानी कमल और खान ने भी सीआईएसएफ जवान के सपोर्ट में कहा कि मैं सलाह देता हूं तापसी पन्नू को कि वह थप्पड़ टू मूवी बनाए। अब ऐसी मानसिकता वाले लोगों को देखने के बाद कंगना की बातें सच ही लग रही हैं, जो उन्होंने इस पूरे प्रकरण के बाद कहा। वह कह रही हैं महिलाएँ सुरक्षित नहीं हैं। क्या उनकी जगह किसी पुरुष ने ऐसा बयान दिया होता तब भी कुलविंदर कौर की इतनी हिम्मत होती? और अगर बयान के आधार पर जनता का बदसलूकी करना वाजिब है तो सभी नेताओं को जीवन में एक ना एक बार ऐसा फेस करना ही चाहिए। वहीं आपको बता दें, फिलहाल कुलविंदर कौर सस्पेंड कर दी गई हैं। कुलविंदर कह रही हैं उसने जो किया अच्छा किया। वह मान रही है कि कंगना के किसान आंदोलन के दौरान दिए गए बयान से वह खफा थी। इस मामले के बाद कंगना रनौत ने इस बाबत एक बयान भी जारी किया। उन्होंने अपने सोशल मीडिया प्रोफाइल पर बयान साझा करते हुए कहा, मुझे बहुत सारे फोन कॉल्स आ रहे हैं, मेरे शुभचिंतकों और मीडिया के भी। मैं सुरक्षित हूं। चंडीगढ़ एयरपोर्ट पर आज जो हादसा हुआ वह सिक्योरिटी चेक के साथ हुआ है। वहां सिक्योरिटी चेकिंग के दौरान जब मैं निकली तो दूसरे कमरे में सीआईएसएफ की जो सुरक्षाकर्मी थी उन्हें पास करने का प्रयास किया। इसके बाद वो बदतमीजी करने लगी। जब उनसे पूछा गया कि उसने ऐसा क्यों किया तो उन्होंने कहा कि वह किसान आंदोलन को सपोर्ट करती हैं। आप बताइए, आपकी समझ क्या कहती है, ऐसी बदसलूकी सही है?